Hello everyone, welcome to easy engineering classes. So students, हम प्लेसमेंट की तैयारी के ऊपर कुछ वीडियोस को कवर कर रहे हैं और इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको कुछ जावा के ट्रिकी आउटपुट बेस्ड क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। सो सिंपल हैं बट थोड़े से ट्रिकी हैं कि उसमें स्टूडेंट्स थोड़ी सी गलती कर देते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन होता है और उसमें वो गलत आंसर मार्क कर देते हैं। तो ऐसे हम धीरे धीरे बहुत सारे जावा के डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर जावा के, सी के, C++ के आउटपुट बेस्ड क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे, जिसमें कुछ कोड दिया होगा और आपको आउटपुट को प्रिडिक्ट करना होगा। तो अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलो तो वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पे लिया है बहुत सिंपल क्वेश्चन है, you just have to predict the output. सारे क्वेश्चंस जो हम देखेंगे उसमें आपको आउटपुट को प्रिडिक्ट करना होगा। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, एक क्लास हमने बना रखी है, मेन मेथड है और यहाँ पे हमें बताना है system dot out dot print L N. अगर मैं इस तरह से ई ई सी इनको कंकेटिनेट करता हूँ तो क्या आउटपुट आएगा आपका। तो आप क्या कर सकते हो, आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन के अंदर या फिर जो लाइव चैट चल रही है उसके अंदर मुझे इसका आउटपुट बताओ कि आउटपुट क्या आना चाहिए इसका। तो क्या इसका आउटपुट ई ई सी आएगा कि ये जितने भी यहाँ पे हमने लिखे हैं, ई लेटर लिखा, अल्फ़ाबेट लिखा, एक और ई लिखा, सी लिखा, ये कंकेटिनेट होके ई ई सी बन जाएगा या फिर इसका आउटपुट कुछ और आएगा। सो, इसका आउटपुट ये नहीं आएगा, ये आप लोग याद रखो, इसका आउटपुट ये नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने इसको सिंगल कोट्स के अंदर लिखा है, इस चीज़ का याद रखना, सिंगल कोट्स के अंदर लिखा है, इसलिए ये ई ई सी इस तरह से नहीं आएगा। होगा क्या, सिंगल कोट्स में क्या होता है, बेसिकली एस्काई के अंदर कन्वर्जन होगा, ठीक है, एस्काई वैल्यू के अंदर कन्वर्जन होगा और उसके बाद उस एस्काई वैल्यू का सम होगा। तो जो सम होगा एस्काई वैल्यू का वो इसका आउटपुट होगा, उसका करेक्ट आउटपुट आपको मिलेगा 301। आप अपने सिस्टम के ऊपर इसको रन करके देख सकते हो, आपको आउटपुट क्या मिलेगा, 301। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था क्योंकि सिंगल कोट्स के अंदर दिया हुआ है। अगर यही चीज़ इस तरह से होती, डबल कोट्स में होती, ई ई प्लस डबल कोट्स के अंदर सी, तो क्योंकि अब डबल कोट्स के अंदर है, ये एज ए स्ट्रिंग आपको दिख रहा है, तो इसका आउटपुट आपको ये मिलता, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर सिंगल कोट्स के अंदर दिया हुआ है तो वो क्या होगा, एस्काई के अंदर उसका कन्वर्जन होगा और उसकी वैल्यूज़ का समेशन होकर आउटपुट आपको देखने को मिलेगा। चलिए, सो अभी आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और वो है कि अनअकैडमी का, अनअकैडमी का Codechef के साथ जो क्लासेस चल रही हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस चल रही हैं, उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। सबसे पहली बात तो आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन क्यों लोगे, ऐसा क्या मिल रहा है आपको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने से? एक तो आपको देखो सारी लाइव क्लासेस मिल रही हैं, all the live classes you can have, live classes आपको मिलती हैं। आपको रेलिवेंट प्रॉब्लम्स, जो Codechef की प्रॉब्लम्स है उसको प्रैक्टिस करने का चांस मिलता है, डाउट सॉल्विंग सपोर्ट आपको मिलता है। इसके साथ साथ आपको क्या मिलता है कि जो कोर्सेज पहले हो चुके हैं उनको भी आप देख सकते हो। ऐसा नहीं है कि जो पहले का कोर्स है उसको आप नहीं देख सकते। आपके बहुत सारे फेवरेट टीचर्स हैं, ग्रेट एजुकेटर्स हैं जो आपके बैचेस को लेंगे, आपके डाउट्स को सॉल्व करेंगे। डेडिकेटेड डाउट सेशंस होते हैं, लाइव क्लासेस के अंदर आप अपने डाउट्स को पूछ सकते हो, आप टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हो कमेंट के द्वारा, लाइव क्विजेस के द्वारा, पोल्स होते हैं एंड डिफरेंट डिफरेंट बैचेस होते हैं। बिगिनर के लिए अलग बैच होता है, इंटरमीडिएट के लिए अलग बैच होता है, एडवांस लेवल के लिए अलग बैच होता है। तो होगा क्या, स्ट्रक्चर्ड लर्निंग पाथ होगा, एक सब्सक्रिप्शन जिसमें आप सारे के सारे कोर्सेज देख सकते हो। Successful contest in competition like ICPC या कोड जैम के अंदर आपको कॉन्टेस्ट के अंदर सक्सेस मिलेगी, आप इंटरव्यूज को क्रैक कर सकते हो easily. Industry accepted Codechef का सर्टिफिकेशन मिलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा। एंड आपके जो सब्सक्रिप्शन फ़ी है वो एक दिन का लेस देन 90 पड़ता है। अगर इसके बाद भी आपको डिस्काउंट चाहिए, 10% का डिस्काउंट चाहिए, तो आप लोग मेरा कोड यूज़ कर लेना। डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको अपना कोड दे दूंगा, आप लोग वो कोड यूज़ करना, आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा यहाँ पे। चलो तो अब दोबारा से वापस आते हैं अपने आउटपुट वाले क्वेश्चंस के ऊपर, और अगला क्वेश्चन यहाँ पे इस तरह से है। अगेन मेन क्लास है, एक मेन मेथड है, यहाँ पे हमने लिखा है इफ ट्रू देन ब्रेक, ठीक है, इफ ट्रू देन ब्रेक। अब क्या होगा, अब कुछ ही बच्चे कहेंगे कि सर इसमें कुछ नहीं होगा, नथिंग विल हैपन, क्योंकि ट्रू है अगर, ठीक है, ब्रेक यहाँ पे आ गया, बट इसका आउटपुट क्या आएगा, एरर। नाउ एरर क्यों आएगा, क्योंकि ब्रेक को आप इफ के अंदर इस तरह से नहीं लिख सकते, ठीक है। ब्रेक को हम किसके अंदर लिखते हैं जनरली, ब्रेक को हम लिखते हैं लूप्स के अंदर, स्विचेस के अंदर, ठीक है। तो अगर लूप है आपका, स्विच है आपका, तो हम ब्रेक लिखते हैं, ब्रेक या कंटिन्यू, इस तरह से इफ के अंदर हम ब्रेक को नहीं लिखते। अगर आप लिखोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको एरर मिलेगा। क्लियर है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको नोट करके रखना है इस चीज़ को। अगला क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसमें बच्चे क्या कहेंगे कि सर इसमें एरर आएगा। क्या लिखा है हमने, एक मेन क्लास है, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, एक हमने मेन फंक्शन बनाया जिसके अंदर स्ट्रिंग आर्ग्यूमेंट्स हमने पास किए। एक और हमने मेन फंक्शन बनाया, सेम नाम रखा, सब कुछ सेम रखा, मेन की स्पेलिंग भी देखो सेम है बिल्कुल, M A I N M A I N. इसके अंदर भी एक स्ट्रिंग टाइप का आर्ग्यूमेंट हमने पास किया। अब इसमें है कि क्या होगा, क्या इसमें एरर आएगा?
क्या इसमें एरर आएगा? एरर भी क्या कंपाइल टाइम होगा या रन टाइम होगा या फिर कुछ भी नहीं होगा, नथिंग विल हैपन, क्योंकि कुछ हमने प्रिंट तो कराया नहीं है, तो नथिंग विल हैपन मतलब कोई एरर नहीं आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इस कोड के साथ। तो जल्दी से आप लोग मुझे बताओ कि क्या आएगा इसमें। अगर ये ऑप्शन नंबर वन है एरर और नथिंग विल हैपन में ऑप्शन नंबर टू है, तो जल्दी से आप मुझे बताओ कि क्या होगा इसमें। सो, अब देखो इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये हुआ क्या है यहाँ पे, अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझो कि इस वक्त हमने किया क्या है, ये क्या है, ये मेथड ओवरलोडिंग है। मैं आपको समझाता हूँ किस तरह से। मेथड ओवरलोडिंग में क्या होता है, मेथड का नेम सेम होता है बट मेथड के जो आर्ग्यूमेंट्स होते हैं उसमें कुछ डिफरेंस होता है। ठीक है, आप कुछ कहेंगे कि सर यहाँ पे भी string A R G S है, यहाँ पे भी स्ट्रिंग है, तो बच्चों ये क्या है बेटा, ये है आपका एरे, एरे टाइप, ये आपका एरे टाइप लिया है हमने, ठीक है ना, एरे टाइप है। और ये क्या है, सिंपल आपका एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल है, ये एरे टाइप है, ये स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल है सिंपल। तो ये जब डिफरेंस आ गया पैरामीटर्स के अंदर, आर्ग्यूमेंट्स के अंदर, तो मेथड ओवरलोडिंग हो गई। अब मेथड ओवरलोडिंग अलाउड है, मेन मेथड के साथ भी मेथड ओवरलोडिंग अलाउड है, आप ये लिख लो, main method can also be overloaded, main method can also be overloaded. ठीक है, अब होगा क्या, कंपाइलर जब कॉल करेगा सबसे पहले बार मेन मेथड को, तो कौन सा कॉल करेगा, जिसमें स्ट्रिंग एरे टाइप का आर्ग्यूमेंट है। तो जब कंपाइलर कॉल करेगा पहली बार, कंपाइलर जब कॉल करेगा पहली बार, तो वो इस वाले मेन मेथड को कॉल करेगा। ठीक है, अब इस मेन मेथड को कॉल करने के लिए आपको अलग से इस मेन मेथड को कॉल करना पड़ेगा। अगर मैं इस तरह से कॉल करता हूँ, देखो मेन एबीसी, सपोज मैंने इस तरह से इसको कॉल किया, एबीसी टाइप का पैरामीटर मैंने पास किया, तो ये वाला कॉल हो जाएगा। ठीक है, so this is the difference. तो इसमें आउटपुट क्या आएगा, नथिंग विल हैपन, कुछ भी नहीं होगा इस वक्त, क्योंकि कुछ हमने प्रिंट नहीं कराया है, कोई एरर नहीं आएगा। So nothing will happen, this will be the correct option for this particular question. ठीक है, चलो आ, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, जस्ट आपको मैं एक तरह से टर्नरी ऑपरेटर जो होते हैं उसका कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझा रहा हूँ। सो यहाँ पे क्या है, एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल लिया है जिसका नाम हमने रखा मार्क्स, उसकी वैल्यू को रखा 75। स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल लिया है रिजल्ट। अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम चेक कर रहे हैं। तो टर्नरी ऑपरेटर में क्या होता है, पहली जो चीज़ होती है एक्सप्रेशन, वो होती है चेकिंग। यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि क्या ये ट्रू है या फॉल्स है। अगर ये एक्सप्रेशन ट्रू है तो ये वाली चीज़ असाइन हो जाएगी, किसको असाइन हो जाएगी ये वाली वैल्यू, जो रिजल्ट पैरामीटर है। अगर ये एक्सप्रेशन फॉल्स है तो सेकंड वाला आपका वैल्यू असाइन हो जाएगा। ठीक है, अब क्योंकि मार्क्स की वैल्यू क्या है 75, तो 75 अगर आप यहाँ पे देखते हो 75 is greater than 45, yes this is true. तो क्या होगा, ये पास वैल्यू किसको असाइन हो जाएगी, रिजल्ट को। और फिर जब हम system dot out dot print L N result कर रहे हैं तो आउटपुट क्या आएगा आपका, पास।
तो इस केस में आउटपुट क्या आएगा? पास। ठीक है, तो ये टर्नरी ऑपरेटर होते हैं, इसका भी कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए कि किस तरह से कौन सी वैल्यू असाइन होती है टर्नरी ऑपरेटर्स के केस में। Okay, so next, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या किया है हमने, एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल लिया है आई, जिसकी वैल्यू हमने रखी 123, स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल लिया एस, और यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हम करने की कोशिश कर रहे हैं टाइप कास्टिंग, यहाँ पे हम करने की कोशिश कर रहे हैं टाइप कास्टिंग कि आई को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। देन स्ट्रिंग एक वेरिएबल लिया टेम्प, जिसकी वैल्यू दी मैंने, देन एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल लिया, और यहाँ पे भी हम क्या कर रहे हैं, टाइप कास्टिंग कर रहे हैं। यहाँ पे हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रिंग टू इंट, यहाँ पे हम करने की कोशिश कर रहे हैं स्ट्रिंग को इंट में कन्वर्ट, और इधर क्या कर रहे थे हम, इंट को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे थे, और नीचे हमने दोनों को बस ऐड करके प्रिंट कराया। अब आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट इसमें आएगा एरर, क्योंकि इनकम्पैटिबल टाइप्स है, ठीक है, इनकम्पैटिबल टाइप्स है। आप इंट से स्ट्रिंग और स्ट्रिंग से int directly type conversion use करके नहीं कर सकते, ठीक है, दिस इज नॉट अलाउड। इस तरह से नहीं कर सकते कि आपने ये लिखा और आपका हो गया, इस तरह से नहीं कर सकते, ठीक है। तो अगर स्ट्रिंग से इंट करना है तो क्या करते हैं हम, इंटीजर डॉट पार्स इंट, ठीक है, इंटीजर डॉट पार्स इंट करते हैं अगर स्ट्रिंग से इंटीजर करना है। अगर इंटीजर से स्ट्रिंग करना है तो क्या करेंगे, स्ट्रिंग डॉट वैल्यू ऑफ। तो ये वाले दो पॉइंट्स भी आपको आने चाहिए, स्ट्रिंग डॉट वैल्यू ऑफ, इसको यूज़ करेंगे। अगर डायरेक्टली कर रहे हो तो एरर है इनकम्पैटिबल टाइप्स का, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि सिंपल क्वेश्चन है, बट अगेन बच्चे इसमें थोड़ी सी गलती कर देते हैं। क्वेश्चन में क्या है, एक एक्सप्रेशन आपको दिया है और आपसे पूछा गया है कि इसका आउटपुट क्या आएगा, ठीक है। अब देखो 100 डिवाइडेड बाई 20.0 किया है, ठीक है, 100 डिवाइडेड बाई 20.0 किया है, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट क्या 5 आएगा या 5.0 आएगा, ये इंपॉर्टेंट है इसमें। देखो सिंपल यही चीज़ इंपॉर्टेंट है इसमें कि क्या आएगा, तो आएगा 5.0, क्योंकि हम किससे डिवाइड कर रहे हैं, 20.0 से। अगर आप इसको लेके चलते हो कि डबल वैल्यू है तो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन भी आपका डबल हो जाएगा, ठीक है। अब 5.0 को मल्टीप्लाई किया गया किससे, इंटीजर डॉट पार्स इंट, ये स्ट्रिंग वैल्यू थी, इसको हमने कन्वर्ट कर दिया इंटीजर में, तो ये हो गया 4, तो ये कितना हो जाएगा अब 20.0, क्योंकि डबल का जो प्रिसीजन होता है वो इंट से बड़ा होता है, इसलिए हमेशा पूरा एक्सप्रेशन अब इस केस में क्योंकि डबल यहाँ पे इन्वॉल्व हो गया, पूरा का पूरा एक्सप्रेशन आपका डबल के उसमें ही कन्वर्ट होगा, ठीक है। ये चीज़ आपकी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे 20.0 में क्या ऐड किया गया 60, तो क्या हो जाएगा ये 80.0, तो आउटपुट आपका आएगा 80.0। अगर इसमें ऑप्शन ये होती 80, 80.0, तो आप किसको मार्क करोगे 80.0। यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यही ट्रिकी पॉइंट है इस क्वेश्चन का। 80 आएगा अगर आप सीधा मैग्नीट्यूड की बात करो तो 80 आएगा, 80 आएगा, बट उसका जो टाइप कास्ट है, जो उसका प्रिसीजन है, वो इसमें ये वाला जो वैल्यू है वो डिटरमाइन करेगा। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। So this is all for this particular video, जिसमें हमने कुछ क्वेश्चंस को देखा है, कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस को देखा है, आउटपुट बेस्ड क्वेश्चंस को। उससे मेरे को लगता है कि आपके कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम देखेंगे कंस्ट्रक्टर्स के ऊपर output based questions. So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe to my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.